हाई फ्रेंड्स मैं हूँ हाफीज आप देख रहे है हो हिंदी टेक्ट्यूर्स फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम लोग रेड्मी मोबाइल या शामी मोबाइल्स का पैट्रान लाग क्या पिन लाग भूल जाते हो तो उसको किस तरह रिकावर कर सकते हैं देखेंगे अगर आप रिकावरी मोड पर जाकर वहां डाटा को वाइप करते हो तो उसे भी रिकावर कर सकते हो यानि पासवर हटा सकते हो पर उसे आपका डाटा चला जाएगा आज का जो प्रोजिजर में बताने जा रहा हूँ इसे भी आप रिकावर कर सकते हो इसे भी डाटा तो वो क्या पूछे का आपको मोबाइल के साथ पिन को करने के लिए कहेगा और वहां पर ही जाकर रुख जाएगा बाद में आगे नहीं चलेगा पर मैं आपको इस वीडियो में एक प्रोजिजर दिखाता हूं उसके जरीए आप आसानी से अपने मोबाइल का पासवर्ड रि फुल जाते हो तो उसको रिकोवर कर सकते ओ पर यह गारंटी नहीं है कि हर मोबाइल के साथ काम करेगा आपको एक ट्राइन यहांने अगर आपका पास दूरा कोई चैस्थ नहीं है अगर आप इसको एक बार आजमा कर देख सकते हो this nie लिए सकता हो जो है ना रेड्मी मोबाइल का वो तो 100% वर्क करेंगा, क्योंकि देखिए मेरा फ्रेंट का मोबाइल एक था, वो उपर से नीचे गिर गया है, अच्छली उसके उपर फिंगर प्रिंट लाग लगा था, ठीके, तो फिंगर प्रिंट लाग लगा थे टाइम, देखिए आपक प्रिंट लाग या प्रिंट लाग लगाने के लिए वो एक आपको चॉइस देता है, ठीके, तो मेरा फ्रेंट का मोबाइल नीचे गिर कर तुट गया, फिंगर प्रिंट सेंसर खराब हो गया है, देखिए उसको उसका जो प्रिंट लाग और प्रिंट लाग जो कुछ भी में सड़े, आप ये पूरा वीडियो देखिए, आपको भी समझ में आ जाएगा, ठीके, देखिए मेरे पास एक फोन है, इसका पासवर्ड मैं भूल चुका हूँ, और ये फोन का फिंगर प्रिंट भी खराब हो चुका है, ठीके, तो इसे देखिए मैं तरह तरह के ये जो इसका एड़ है न, ये नीचे गिर के तुड़ चुका है, अब इसका जो फिंगर पिंट सेंसर है न, ये भी काम करना बंद हो चुका है, ठीके, तो हम लोग आप इसको रिसेट करेंगे, फ्रेंड्स रिसेट करने के लिए देखिए, फाले आपको इसे फाले आफ कर देना पड़ेगा, तो मैं इस फोन को आफ कर देता हूँ, आफ करने के बाद देखिए, आपको जो पावर बटन होता है न, पावर बटन और वाल्यूम डॉन बटन, दोनों को एक साथ दबाना है, ठीके, तो इस तरह दोनों को एक साथ दबाने के बाद, ये आपका जो फो पर आपको recovery option पर ही wipe data नाम का option दिखाई देता है, आप वहां से भी कर सकते हो, पर ये कुछ redmi mobiles पर नहीं दिखाई देता है, तो देखिए मैं यहां से English language सेलेट करके recovery पर जाता हूँ, ठीके, तो recovery जाने पर, देखिए आपका phone recovery mode पर on हो जाएगा, और आपको USB cable के साथ connect करन है आपके mobile को computer के साथ, connect करने के बाद देखिए मैं नीचे आपको MI password remover नाम का इस तरह का एक app देता हूँ, ठीके, एक software देता हूँ, ठीके, तो link नीचे description मिल जाएगा, उसको आप download कर लिजे, download करने के बाद आपके computer पे C drive में या D drive में paste कर लिजे, ठीके, तो paste करने के बा mobile को आप अपने PC के साथ USB cable के जरीए connect करके रखिए, connect करने के बाद यहाँ आपको press any key पूछेगा, तो press any key प्रेस करते ही, आपका mobile एक बार restart हो जाएगा, restart होने के बाद आपको एक command टाइप करना पड़ेगा, तो उस command टाइप करने से पहले आपको, देखिए, डास पर जा तो मेरे पास यहाँ run command खुल जाएगा और यहाँ cmd यानि command prompt open कर लिजे, open करने के बाद दीखिए, मैं इस folder को download किया था ना, यह my password remover, इसको मैं d drive में copy किया हूँ, ठीके तो मैं यहाँ से दीखिए, d drive पर चले जाता हूँ, d drive पर जाने के बाद, जाने के लिए d colon, enterprise करते ह जाने के बाद आपको यहाँ change directory करना पड़ेगा, उसके लिए cd space, आप जिस भी, क्या कहते हैं, folder का path copy किये थे ना, उस folder का path को यहाँ पेश करके enterprise कर दीजे, enterprise करने के बाद दीखिए, आपको यह my password remover folder पे आप आ चुके हो, आने के बाद दीखिए, आपको यहाँ क्या type कर पड़ेगा, यहाँ आपको adb reboot type करिए, ठीक है, adb reboot, इस तरह type करके enterprise कर दीजे, आपका mobile restart हो जाएगा, और आपका mobile का सारा data चल जाएगा, और आपका password भी remove हो जाएगा, जैसे यहाँ देखिए, मेरा phone जो reboot हो रहा है, इस तरह reboot हो जाएगा, आपका mobile भी, बाद में इस तर country select करने के लिए काएगा, यानि आपका mobile जैसे फाइला था ना, फाइले बार आपने open किया था ना, उस तरह हो जाएगा, आपका mobile reset हो जाएगा, ठीक है, तो यह मैं मोबाइल के लिए 100% काम करेंगा, ठीक है, आप यही काम दूसरे mobile के साथ करना चाहते हो, तो आपको देख आपको क्या कहेगा, यहाँ आपको देखिए, अनलाक है ना, इसको क्लिक करिए, इसको क्लिक करने के बाद, यहाँ से आउरेक software डाउनलोड होगा, बाद में इसको प्रेस करिए, इसको प्रेस करने के बाद देखिए, आपके mobile को USB cable के साथ connect करने के लिए कहेगा, आप अपन unlock कर पाता है तो direct unlock कर देगा वरना देखिए आपके पास lock screen not supported for your device currently इस तरह का message दिखाई देगा यानि इस software से आपका mobile passport reset नहीं होगा ठीक है तो आपके पास Samsung या कुछ तरह कुछ दूसरा brand का mobile है तो आप एक बार try करके देख सकते हो यह 100% नहीं है पर मैंने जो पहला method बताया था ना MI का वो तो सारे MI mobiles के लिए 100% work करता है ठीक है तो friends वीडियो पसंद आता है तो like करिए share करिए thank you